Hi guys, so welcome to my new vlog. Hope आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। A very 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 happy new year to all of you. तो ये व्लॉग जो है मैं थोड़ा लेट में पोस्ट कर रही हूँ because time नहीं मिला था। So first of all please subscribe my channel. जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है please subscribe my channel and don't forget to press the bell icon. So अभी हम लोग सिटी टूर पे निकले हैं और यहाँ पे होटल्स एक से एक थीम के बने हुए होते हैं। न्यूयॉर्क होटल है, पेरिस होटल है, then Venetian hotel. तो ये सारे एक एक जगह पर बेस्ड हैं, एक एक थीम पे बेस्ड हैं। तो हम सब लोग वहीं देखने आज निकले हुए हैं। तो यहाँ पे स्ट्रिप रोड है, काफ़ी लंबी लंबी स्ट्रिप रोड। बेसिकली जो मेन यहाँ का अट्रैक्शन है कसीनो, जो आपको हर होटल में मिल जाएगा। यहाँ पे मोस्टली लोग कसीनो की वजह से ही आते हैं और यहाँ की लाइफ भी बिल्कुल चकाचौंध वाली अलग ही दुनिया है। तो मेन अट्रैक्शन उसी का है यहाँ पे कसीनो का। अभी हम लोग यहाँ पे हर्शीज़ चॉकलेट वर्ल्ड में आए हैं। यहाँ से हमने एंट्री किया और यहाँ पे एंट्री करते ही इतने वैरायटी के चॉकलेट्स, इतनी कैंडीज़, बहुत सारी चीज़ें दिख रही हैं।
यहाँ पे अभी हम चॉकलेट वर्ल्ड में आए हैं। ये काफ़ी बड़ी चॉकलेट वर्ल्ड है और एंट्री करते ही इतनी अच्छी सी खुशबू आ रही है चॉकलेट्स की। बहुत सारी चॉकलेट्स हैं यहाँ पे।
इतनी सारी कैंडीज़, टॉफ़ीज़, चॉकलेट्स हैं कि बाप रे, बच्चों को लाने के बाद तो फिर वो वापस जाना ही नहीं चाहेंगे। अद्विका तो बस हर जगह रुक के मम्मा ये ख़रीदो वो ख़रीदो, बट ये कॉस्टली भी यहाँ पे बहुत है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बहुत सारे पेस्ट्रीज़ थे, बहुत सारे सिर्फ सारे चॉकलेट्स और इन्हीं सब चीज़ों के कुकीज़ थे यहाँ पे। तो अद्विका <laughs> हर जगह जाके बस रुक जा रही थी कि बस पापा ये ख़रीदना है वो ख़रीदना है। तो बच्चे तो आपके बिल्कुल बाहर निकलेंगे ही नहीं अगर एंटर एक बार यहाँ पे हो गए तो।
और ये काफ़ी बड़ा भी है, बहुत बड़ा एरिया है। यहाँ पे टी शर्ट्स भी मिल रहे थे। और ये जो एरिया था यहाँ पे आप खुद के पसंद के आप चॉकलेट्स पैक कर सकते हैं। ये सारे कैंडीज़ यहाँ पे फिल थी ऐसे बड़े बड़े कंटेनर्स में। तो यहाँ पे आप लीवर को पुल डाउन करके आप जितना भी चाहते हैं उतना आप अपने लिए बैग बना सकते हैं। और ये देखिए, ये किसेस जो चॉकलेट्स आते हैं उनके बिल्कुल बड़े बड़े से साइज़ में मिल रहे थे। तो हर जगह इतना अच्छा लग रहा था, कैंडीज़ ही कैंडीज़, इतने कलरफुल लग रहे थे, बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो सारे बच्चे एकदम जाना ही नहीं चाह रहे थे, सब चॉकलेट पे चॉकलेट <laughs> मांग रहे थे। फिर हमने भी चॉकलेट लिया यहाँ पे और ये चॉकलेट सच में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था, थोड़ा सा बटर का टेस्ट आ रहा था और बहुत अच्छा था ये चॉकलेट, हर्शीज़ का था। तो उसके बाहर हम निकले, यहाँ पे काफ़ी लंबे ऐसे वॉक करते हैं लोग, रोड पे निकलते रहते हैं। तो ये व्यू बहुत ही अच्छा लग रहा था। और जैसे जैसे रात हो रही थी वैसे वैसे यहाँ पे सारे लाइट्स जल रहे थे। और ये देखिए स्टैचू ऑफ लिबर्टी, ये न्यूयॉर्क होटल का ये जो बिल्डिंग्स हैं ये वर्ल्ड ट्रेड सेंटर बना था, जो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के बिल्डिंग्स थे वो था, और सामने स्टैचू ऑफ लिबर्टी। बट जो रियल का स्टैचू ऑफ लिबर्टी है वो इससे भी बहुत ज़्यादा बड़ा है। और यहाँ पे जब लाइट्स जलने लगी तो ये और भी ज़्यादा खूबसूरत लगने लगा। और इसके ऊपर से रोलर कोस्टर भी चल रहा था, तो बहुत लोग वहाँ भी इंजॉय कर रहे थे, बट हम लोगों ने बिल्कुल नहीं किया। मुझे राइड्स का कोई शौक़ नहीं है, तो मैं बस इंजॉय करती हूँ ऐसे दूर से ही, बट राइड्स में बिल्कुल नहीं बैठती। तो यहाँ पे जैसे जैसे लाइट्स हो रहे थे वैसे क्राउड भी बढ़ता जा रहा था। और यहाँ पे ऐसे ड्रेसअप होके घूमते रहते हैं, इनके साथ पिक्चर्स क्लिक कराते हैं लोग। तो ये लोग भी आके हाय हेलो बोलते रहते हैं और कहते हैं कि हमारे साथ पिक्चर क्लिक कराइए।
और ये एरिया इतना ओवर क्राउडेड है, आप किसी भी सीज़न में चले जाइए, किसी भी वक्त चले जाइए, हमेशा यहाँ भीड़ रहती है। और उसके बाद हम लोग ये डिज्नी थीम पे होटल था, बाहर से बिल्कुल डिज्नी वर्ल्ड जैसा लग रहा था, और इस यहाँ पे हम लोग गए तो यहाँ पर भी बहुत ही अच्छे, नीचे तो हर जगह कैसीनो ही होता है, तो यहाँ पे भी इसके अंदर हम लोग गए और यहाँ पे देखिए आइसक्रीम के बिल्कुल माउंटेन बने हुए हैं अलग अलग फ्लेवर्स के। फिर हम लोग वापस होटल चले गए। फिर होटल के रूम में आके सब ने बोला डम शराज खेलते हैं, तो हम लोग डम शराज यहाँ पे खेल रहे हैं और अद्विका यहाँ पे एक मूवी का एक्टिंग कर रही है और बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है, वो बहुत देर से ट्राई कर रही है बट हमें बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है।
बल, शक्ति, भीष्म, दंगल। अच्छा हीरो कौन है? अच्छा डांसर है हीरो। फिर बस हो गया बेटा, घर हो गया। वहीं से निकले, वहीं से।
बट हम लोग 9th floor से चढ़ के 9th floor पे ही रह गए। फिर इसके बाद हम लोग होटल के आसपास ही सब लोग निकले नाइट आउट पे, और ये देखिए कितनी ज़्यादा लाइटिंग्स है, इतना खूबसूरत व्यू है। रात में तो और भी ज़्यादा लाइट्स जलने लगते हैं और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, मतलब जैसे लगता है कि हर जगह की लाइट्स यहीं पर आ गई हैं। और ये जगह फेमस ही इसी चीज़ के लिए है क्योंकि यहाँ का लाइफस्टाइल कल्चर बिल्कुल ही डिफरेंट है। तो हम लोग बस आसपास यहाँ पे छोटे मोटे शॉप्स थे, मार्केट थी, तो हम लोग वहाँ पर गए और काफ़ी देर तक वहाँ पर हमने एंजॉय किया, सारी चीज़ें देखी। यहाँ पे इनको देख के मुझे लगा कि ये सच में स्टैचू है या रियल है। एक बार को तो लगा ये स्टैचू ही है, बट ये बिल्कुल स्टिल था, इसलिए मैं बिल्कुल कंफ्यूज हो गई कि ये रियल है या स्टैचू है।
और यहाँ पे ये लाइव स्प्रे पेंटिंग ऐसे बना रहे थे और बना बना के ऐसे नीचे रख रहे थे और ये यहाँ पे ये सारी सोल्ड हो जा रहे थे। बहुत ही ब्यूटीफुल पेंटिंग्स थी यहाँ पे ये। और ये देखिए सांप।
And guys, you know what? The Santa give me gifts because I was behaving like as a good kid, because my mom told me that <coughs> that whoever acts a good kid, behaves like a good kid, Santa is gonna give gifts to that kid. So no.
So this is the last day of the trip. तो यहाँ पे आज हम आए हैं strat hotel casino में और यहाँ पे 109 फ्लोर टावर है और वहाँ पे आज हम लोग जाएंगे, one of the tallest tower in US। तो यहाँ पे देखिए हम लिफ्ट से हमें 30 to 40 second लगा आने में और we are in 108 floor. और जब हम लिफ्ट से आ रहे थे ना तो बिल्कुल कान में पेन होने लगा था हल्का सा। और यहाँ पे देखिए ये व्यू, ये 108 फ्लोर से हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं और इसके ऊपर भी 109 फ्लोर पे राइड्स हैं। तो यहाँ से इतना अच्छा लग रहा है, इतना डर भी लग रहा था इतने ऊपर से देखना। ये कार और घर एकदम छोटे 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 दिख रहे थे। तो ये देखिए यहाँ से ऐसा कुछ दिख रहा है। और यहाँ से ये ट्रेन जा रही थी, इतनी छोटी सी लग रही थी ये train. And this is the view. यहाँ से मुझे माउंटेन्स भी दिख रहा था और कहीं कहीं पर आइस भी पड़ी हुई थी। और इधर से हेलीकॉप्टर भी इस फ्लोर से <laughs> नीचे ही जा रही थी। तो हम लोग काफ़ी देर तक यहाँ पे बैठे रहे और यहाँ का व्यू तो बस लग रहा था कि देखते ही रहो।
यहाँ पे एक रेस्टोरेंट भी था, ये देखिए 108th floor पे हैं हम लोग। यहाँ पे एक रेस्टोरेंट भी था। तो ये है पूरा व्यू यहाँ का। और सबसे स्कैरी पार्ट तो ये था कि यहाँ से बंजी जंपिंग भी लोग कर रहे थे। 108 फ्लोर से नीचे जंप कर रहे थे और ये देख कर ही बहुत डर लग रहा था मुझे। बट यहाँ पे बहुत सारे लोग बंजी जंपिंग के लिए आए थे और यहाँ पे ये कपल आया था बंजी जंपिंग के लिए। तो पूरे प्रिकॉशंस के साथ पहले इनकी पिक्चर क्लिक हुई और इसके बाद सबसे पहले वो गर्ल गई जंपिंग के लिए। और यहाँ पे ये थोड़े नर्वस दिख रहे थे मुझे, और इन लोगों से ज़्यादा तो मुझे नर्वसनेस हो रही थी इनको देख कर कि ये कैसे करेंगे। और ये देखिए यहाँ पे बस अब वो जंप करने वाली है ये girl. And this is the tower. ये टॉप से जंप कर रहे थे लोग और यहाँ तक फर्स्ट फ्लोर पे जंप कर रहे थे। सो यहाँ पे ना एक इंसिडेंट हो गया था, हमारा जो बैग था वो कैब में ही रह गया था और हम लोग कंटिन्यू कैब ड्राइवर को कॉल कर रहे थे। तो काफ़ी देर बाद उसने पिक किया और अब हम वेट कर रहे हैं कि वो जल्दी से आए और हमारा बैग वापस करे। Then we back to our hotel. हमारा बैग मिल गया था, 1-2 घंटे बाद कैब ड्राइवर आया और फिर वो बैग ले गया। तो बस अब हम लोग होटल में आ गए हैं और शाम के लगभग अभी 6:30 हो रहे हैं और भूख भी बहुत लग रही थी क्योंकि हमने लंच बहुत पहले कर लिया था। तो अभी हम अपने होटल में ही ग्राउंड फ्लोर पे यहाँ कुछ देखते हैं, अगर कुछ मिल जाता है। अद्विका को भी बहुत भूख लगी थी। तो यहाँ पे एक रेस्टोरेंट था, यहाँ पे पिज़्ज़ा मिल रहा था और फ्राइज़ मिल रहे थे। तो अद्विका ने बोला कि उसे फ्रेंच फ्राइज़ खाना है, तो अभी देखते हैं, चलते हैं कि यहाँ पे क्या मिलता है। ये देखिए यहाँ पे इस तरह से पिज़्ज़ा के पीसेस मिलते हैं। This is the vegan pizza.
और इस तरह से यहाँ पे बहुत बड़े बड़े पीसेस पिज़्ज़ा के मिल रहे थे। फिर हमने फ्रेंच फ्राइज़ ऑर्डर किया और अद्विका का फ्रेंच फ्राइज़ आ गया यहाँ पे। सो इसके बाद हम लोग डिनर के लिए निकले थे और अभी 9 बज रहा था और अभी हम लोग डिनर के लिए जा रहे हैं रेस्टोरेंट में। तो रात में तो vegas की खूबसूरती और भी ज़्यादा बढ़ जाती है, हर तरफ लाइट्स ही लाइट्स देखने को मिलता है। और ये था टावर जहाँ पे हम लोग मॉर्निंग में गए थे और ये रात में और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। जो ब्लू कलर का दिखाई दे रहा है वहीं से जंप कर रहे थे लोग।
अभी हम लोग डिनर कर
Please like, share and subscribe my video. Thank you. Now enjoy. यहाँ पे हमारा डिनर आ गया था। हमने नान ऑर्डर किया था, बटर नान और चिकन कढ़ाई मसाला। तो बस अब हम लोग डिनर कर रहे हैं। और यहाँ से देखिए ये एफिल टावर बना हुआ है, पेरिस होटल है ये, और ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। इसमें लाइट्स भी चेंज हो रहे थे, कभी ब्लू, कभी रेड, कभी ग्रीन, तो ये बहुत अच्छा लग रहा था रात में। So this is next day और अभी हम एयरपोर्ट में आ गए हैं। अभी 4:30 बज रहे हैं और हमारी फ़्लाइट 6 बजे की है। तो ये ट्रिप बहुत अच्छा रहा। हम लोग यहाँ पे 5 फैमिली आने वाले थे, बट सबसे बुरा तब लगा जब vegas एयरपोर्ट आने के बाद हमें पता चला कि हमारे फ्रेंड रोहित भैया और फैमिली नहीं आ पाएंगे, उनकी फ़्लाइट कैंसिल हो गई है। तो वो बहुत बुरा लगा। So next time we will plan together कि हम लोग साथ में आएँ और कहीं और ट्रिप करें। तो बस हमारी प्लेन टेक ऑफ हो चुकी है और ये देखिए ये व्यू कितना सुंदर लग रहा है। सो बस अब थोड़ी देर रेस्ट करूँगी, 2 घंटे की फ़्लाइट है। So here we reached at Dallas airport. और सुबह की फ़्लाइट में ना ये अच्छा है कि बिल्कुल पता नहीं चलता है, पूरा सोते सोते पहुंच गए हम लोग Dallas. So guys, if you like my video, please like, share and subscribe my channel and don't forget to hit the bell icon. Bye bye, take care.